Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित आरपीएससी 2nd ग्रेड भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार फर्स्ट पेपर के लिए मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपना एक मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुका है। आज अपना इसमें दूसरा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, 100 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं। हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। 2022 के नए मॉडल पेपर हैं और अगर आपने पिछला मॉडल पेपर नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा RPSC 2nd Grade Model Paper 2022 के नाम से वहां फोल्डर मिल जाएगा आपको, तो आप वहां जाकर पिछला मॉडल पेपर का टेस्ट है वो भी अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। इसमें देखिए दोस्तों, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए, संघ सूची का जो विषय है वो बैंकिंग है, बिल्कुल सही है। राज्य सूची का विषय कृषि है, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। समवर्ती सूची का विषय विवाह है, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। यहाँ पे अपशिष्ट सूची शिक्षा, दोस्तों ये जो शिक्षा का जो विषय है ये पहले राज्य सूची का विषय हुआ करता था, लेकिन दोस्तों इसमें क्या है कि जैसे राज्य विधानमंडल द्वारा कानून पारित कर दिया और फिर उसके बाद में संसद से पारित होना था, लेकिन क्या है कि दोनों के मध्य दोस्तों विरोध उत्पन्न हो जाता था। इसकी वजह से दोस्तों जो शिक्षा का जो अधिकार है वो दोस्तों समवर्ती सूची का विषय बना दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें अपशिष्ट सूची है वो गलत हो जाएगा, यहाँ पे समवर्ती सूची का विषय है शिक्षा, 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी एक इस बात की सूचक है कि वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद में निहित है। दोबारा देखिए इस प्रश्न को, भारतीय संविधान की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी एक इस बात की सूचक है कि वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद में निहित होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है संसदीय लोकतंत्र। तो यहाँ पर 4 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, संसदीय लोकतंत्र की जो विशेषता है उसमें ये बात है। आगे देखिए 3 नंबर का प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया कौन आरंभ कर सकता है? भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया कौन आरंभ कर सकता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है, देखिए संसद के दोनों में से कोई भी सदन है वो महाभियोग की प्रक्रिया को प्रारंभ कर सकता है। दोस्तों राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की जो प्रक्रिया का जो वर्णन है ये दोस्तों अनुच्छेद 61 में आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चार नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, निम्नलिखित में से किस आधार पर उच्चतम न्यायालय अथवा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जाता है? निम्नलिखित में से किस आधार पर उच्चतम न्यायालय अथवा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जाता है? दोस्तों यहाँ पर देखिए, संविधान का उल्लंघन, सिद्ध कदाचार, असमता। दोस्तों यहाँ पर देखिए किस किस आधार पर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के आधार यानी कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, एक तो संविधान का उल्लंघन इसमें नहीं होता, सिद्ध कदाचार और असमता, सिद्ध कदाचार और असमता के कारण दोस्तों न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें दो और तीन। ठीक है, दो और तीन अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत के संविधान की नवी सूची की विशेषता नहीं है? अपने को बताना है कि नौवीं जो अनुसूची है उसमें दोस्तों क्या नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। ठीक है, देखिए पंचायतों के लिए पाँच वर्षीय कार्यकाल बिल्कुल सही है दोस्तों। पंचायतों की सदस्यता के लिए अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए स्थानों का आरक्षण, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। पंचायतों के लिए यानी कि पंचायतों के सभी स्थानों के लिए अप्रत्यक्ष चुनाव, अप्रत्यक्ष नहीं प्रत्यक्ष चुनाव होता है दोस्तों। ठीक है, और देखिए महिलाओं के लिए कम से कम एक तिहाई स्थानों का आरक्षण, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, अप्रत्यक्ष की जगह प्रत्यक्ष आना चाहिए था। सिक्स नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से पंचशील के सिद्धांत है? दोस्तों पंचशील के सिद्धांत कौन से हैं ये पूछा गया है। दोस्तों आप सभी को पता है कि पंचशील के सिद्धांतों का जो प्रतिपादन है सर्वप्रथम उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को भारत और चीन के मध्य समझौते में किया गया था। ठीक है, तिब्बत के संबंध में। और वो पंचशील सिद्धांत कौन कौन से थे? देखिए नंबर एक, एक दूसरे की प्रादेशिक अखंडता और सर्वोच्च सत्ता के लिए पारस्परिक समानता की भावना। दूसरी थी अनाक्रमण, तीसरी थी एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, चौथी थी समानता और पारस्परिक लाभ, और पांचवी थी दोस्तों शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। तो दोस्तों यहाँ पर अपना इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिए देशज जनों का परस्पर संरक्षण, ये गलत हो जाएगा, इसमें पर्यावरण का परस्पर संरक्षण आ जाएगा, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व आ जाएगा, और परस्पर अनाक्रमण ये भी आ जाएगा दोस्तों इसमें पंचशील के सिद्धांत में। यहाँ पर तीन नंबर का है वो इसमें गलत दे रखा है, बाकी इसमें सारे के सारे क्या हैं, सही है। तो यहाँ पर अपना एक दो चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए द्वैध शासन है ये भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अंतर्गत ये किया गया था, ठीक है, केंद्र में द्वैध शासन। तो यहाँ पर अपना चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें आठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? तो सबसे बड़ी जो संसदीय समिति है वो है दोस्तों कौन सी समिति? प्राकलन समिति। और प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों तीस सदस्य होते हैं प्राकलन समिति में। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। लोक लेखा समिति में दोस्तों बाईस सदस्य होते हैं, ठीक है, जिसमें से लोकसभा के पंद्रह और सात राज्यसभा के होते हैं, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और जो सरकारी उपक्रम समिति है इसमें भी बाईस सदस्य होते हैं। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें नौ नंबर का प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? दोस्तों यहाँ पर देखिए राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर अपने को क्या करना है? विचार करना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें देखिए भारत का महान्यायवादी, भारत का महान्यायवादी, ठीक है, लोकसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है। तो यहाँ पे भारत के महान्यायवादी से संबंधित कथन दे रखे हैं, अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सही है, ठीक है। दोस्तों भारत का जो महान्यायवादी है, ठीक है, लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है? नहीं ले सकता साहब, ठीक है। दोस्तों देखिए कार्यवाही में भाग लेने का जो अधिकार है, ठीक है, लेकिन मतदान करने का अधिकार है वो नहीं है भारत के महान्यायवादी को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लोकसभा में बोल सकता है। तो दोस्तों बोलने की कार्यवाही में भी भाग लेने का अधिकार है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला, दूसरा और तीसरा ये तीनों सत्य है, ठीक है। चौथा देखिए, इसमें लोकसभा में मतदान कर सकता है, लोकसभा में मतदान नहीं कर सकता। दोस्तों महान्यायवादी की जो नियुक्ति है वो अनुच्छेद छिहत्तर के तहत की जाती है और ये देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। संसद के किसी भी सदन में बोलने और कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार होता है, लेकिन मतदान करने का अधिकार नहीं है। तो यहाँ पे चौथा गलत हो जाएगा, बाकी तीनों इसमें क्या है, सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक दो तीन। तो यहाँ पर आप तीन नंबर का ऑप्शन है वो कर लेना यहाँ पे, ठीक है। आगे देखिए, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस प्रभावी हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस प्रभावी हुआ था। ये प्रभावी हुआ था दोस्तों कब? तो ये 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रभावी हुआ था। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भारत के संविधान के किस भाग में संघ राज्यों संबंधों का उल्लेख किया गया है? भारत के संविधान के किस भाग में संघ राज्यों संबंधों का उल्लेख किया गया है? तो दोस्तों संघ राज्यों के संबंधों का जो उल्लेख है ये किया गया है दोस्तों भाग ग्यारह में, भाग ग्यारह में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो, यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो, तो दोस्तों क्या हो सकता है? तीन ऑप्शन, सॉरी चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दोस्तों देखिए, वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे। वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे प्रधानमंत्री, अगर वे राज्यसभा के सदस्य हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर अपना एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों, अपना इसमें भारत के संविधान में निर्धारित किए गए लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है। भारत के संविधान में निर्धारित किए गए लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है। तो दोस्तों अधिकतम हो सकती है, ये पाँच सौ बावन हो सकती है अधिकतम, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारतीय संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसको है? तो अंतिम अधिकार है ये दोस्तों सुप्रीम कोर्ट को, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय को है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय को। सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राज्यपालों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा एक कथन है वो सत्य नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए राज्यपाल के संदर्भ में, ठीक है, देखिए वह राज्य की विधायिका का अंग होता है, बिल्कुल सही है। वह मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है। दोस्तों देखिए मृत्युदंड को जो क्षमा है वो नहीं कर सकता, ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है।
तो यहाँ पर देखिए दोषित ठहराए गए व्यक्ति का जो दंड है उसको दोस्तों कम कर सकता है, लेकिन मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता, ये राज्यपाल की शक्ति नहीं है। तो यहाँ पे दूसरा नंबर का ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये सत्य नहीं है। वह राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं करता है, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। और देखिए उसके पास आता आपातकालीन शक्तियां नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत प्रत्येक पाँच वर्ष में एक वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा किया जाता है? एक वित्त आयोग का गठन है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो ये वित्त आयोग का जो गठन है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए अठारह नंबर का प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है? तो भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति प्राप्त है ये कौन से अनुच्छेद में है? यह अनुच्छेद 123 में इसका प्रावधान किया गया है। यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? विधान परिषद है वो कौन से राज्य में नहीं है? दोस्तों यहाँ पर देखिए देखिए बिहार में, महाराष्ट्र में और कर्नाटक में तीनों के अंदर विधान परिषद है। राजस्थान में प्रस्ताव पारित हो चुका है और जल्दी ही विधान परिषद का भी गठन हो सकता है। तो यहाँ पर अभी वर्तमान में विधान परिषद नहीं है राजस्थान में, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बीस नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में सुझाव दे रखा है और सूची सेकंड में समितियां दे रखी है। अपने को बताना है कि दोस्तों जो पंचायती राज में जो स्तरीय व्यवस्था या दोस्तों अपने को ये बताना है कि जो कौन सी समिति ने कौन सा सुझाव दिया था। देखिए बलवंत राय मेहता समिति ने, बलवंत राय मेहता समिति ने दोस्तों सुझाव दिया था त्रिस्तरीय पद्धति का। त्रिस्तरीय पद्धति का सुझाव दिया था बलवंत राय मेहता ने। अशोक मेहता समिति ने दिया था दोस्तों कौन सा, तो द्विस्तरीय पद्धति का सुझाव दिया था। एल एम सिंघवी ने, एल एम सिंघवी ने दोस्तों दिया था स्थानीय स्वशासन पद्धति का सुझाव दिया था। और जी we are Rao ने प्रतिनिधित्व के तरीके में सुधार से संबंधित सुझाव दिया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो एक चार तीन इसका राइट आंसर है, दो एक चार तीन यानी कि अपना तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
इक्कीस नंबर प्रश्न है, भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था। भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा वो है आगा खां पैलेस में कैद किया गया था दोस्तों ये, ठीक है, आगा खां पैलेस में इनको कैद किया गया था और ये कहाँ पर है? पूना में है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें बाईस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी की दांडी यात्रा के विषय में असत्य है? महात्मा गांधी के दांडी यात्रा के विषय में असत्य कथन कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। यह पूर्णतः पैदल यात्रा थी, तो दोस्तों बिल्कुल सही है। साबरमती आश्रम से प्रारंभ होकर इसका समापन दांडी में हुआ था, बिल्कुल सही है। तीसरा है इसमें साबरमती आश्रम से शुरू समूची यात्रा 24 दिनों में पूरी की गई थी, ये भी बिल्कुल सही है। इसकी शुरुआत 15 मार्च 1930 को हुई थी, तो ये गलत दे रखा है दोस्तों, 15 मार्च को शुरुआत नहीं हुई थी, शुरुआत हुई थी 12 मार्च को, ठीक है। अठहत्तर अपने अनुयायियों के साथ में दोस्तों ये यात्रा की थी, ठीक है। 24 दिनों की यात्रा के बाद 6 अप्रैल 1930 को दांडी में नमक कानून भंग किया था, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये गलत दे रखा है इसमें। तिरपन नंबर प्रश्न है इसमें देखिए डोलड्रम इनसे संबंधित है। डोलड्रम किससे संबंधित है? तो दोस्तों डोलड्रम है ये भूमध्य रेखा के निकट शांत और हल्की परिवर्तनशील हवाओं का जो क्षेत्र है उसको बोलते हैं दोस्तों डोलड्रम, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? एक तरफ देश दे रखा है, दूसरी तरफ घास के मैदान दे रखे हैं। दोस्तों सिर्फ एक जोड़ा सही है, वो अपने को यहां पर बताना है। देखिए केन्या देश में घास के मैदान को कंपास कहते हैं क्या? गलत हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। जो केन्या में सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं और जो कैंपास है ये दोस्तों ब्राजीलियन उच्च भूमि में पाए जाते हैं ये घास के मैदान, तो ये पहला गलत दे रखा है। अर्जेंटीना, इसके अंदर दोस्तों पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। वेनेजुएला, वेनेजुएला में दोस्तों यहाँ पर दे रखा है सवाना, गलत हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया था केन्या और तंजानिया में सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं, ये पूर्वी अफ्रीका में स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका स्टेपीज, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। स्टेपीज जो घास के मैदान है ये यूरेशिया यानी कि रूस और मध्य एशिया के मध्य ये स्थित है, ठीक है, स्टेपीज घास के मैदान। तो यहाँ पर अपना दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। रोजाना मेरे साथ में चलना है, सेकंड ग्रेड में आपको सिलेक्शन पाना है तो फर्स्ट पेपर में आपको अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए पच्चीस नंबर का प्रश्न है, कथन ए और कारण आर दिया गया है, अपने को बताना है कि कौन सा इसमें सत्य है। देखिए, भारत के उत्तरी भारत के उत्तरी मैदान में जाड़ों में कुछ वर्षा होती है, बिल्कुल सही है। उत्तरी मैदानों में यानी कि सर्दियों में कुछ वर्षा होती है, ठीक है, बिल्कुल सही है। जाड़े में उत्तर पूर्वी मानसून सक्रिय होता है, उत्तर पूर्वी मानसून है वो सक्रिय होता है, तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही है, उत्तर पूर्वी मानसून भी सक्रिय होता है, ठीक है, और जाड़े में वर्षा भी होती है। लेकिन यहाँ पे उत्तरी मैदान में दोस्तों जो मावठ से वर्षा होती है, यानी कि दोनों कथन सही है, लेकिन आर है वो एक ही सही व्याख्या नहीं करता है। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। छब्बीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, जो नदी शेष अन्य से भिन्न है वह है, जो नदी शेष अन्य से भिन्न है वह नदी कौन सी है? दोस्तों यहाँ पर देखिए, नर्मदा, ताप्ती, सिंधु, महानदी। दोस्तों नर्मदा, ताप्ती और सिंधु, नर्मदा, ताप्ती और सिंधु, ये तीनों नदियां हैं वो दोस्तों कहां पर जाकर गिरती है? अरब सागर में। कहां पर गिरती है? अरब सागर में। तो यहाँ पर महानदी है, ये दोस्तों बंगाल की खाड़ी में अपना जल लेकर जाती है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। जो अन्य तीन से भिन्न है वो महानदी है। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्रम तीन बड़े गेहूं उत्पादक राज्यों की दृष्टि से सही है? निम्न में से कौन सा क्रम तीन बड़े गेहूं उत्पादक राज्यों की दृष्टि से सही है? तो दोस्तों इसमें देखिए, उत्तर प्रदेश, पंजाब एवं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब एवं मध्य प्रदेश तीन बड़े गेहूं उत्पादक राज्यों की दृष्टि से ये सही है। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए अट्ठाईस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको पता चल गया होगा दोस्तों, देखिए अंबाला सॉरी आंवला उर्वरक, आंवला उर्वरक, ठीक है, फूलपुर तांबा, नेपानगर कागज, और देखिए दोस्तों यहाँ पे नरोरा अणुशक्ति। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो फूलपुर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है, ये भारत का सहकारिता क्षेत्र है और यहाँ पर सबसे बड़ा उर्वरक खाना है, उर्वरक कारखाना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें नर यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यहाँ से होकर गुजरती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? तो ये प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
तीस नंबर का प्रश्न है, भारत अब तक कुल कितनी बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य रह चुका है? भारत अब तक कुल कितनी बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य रह चुका है? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सात बार। तो तीन नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सात बार। आगे देखिए, विश्व में शांति और आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए नेहरू जी ने कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया था? तो वो सिद्धांत था दोस्तों गुट निरपेक्ष सिद्धांत। यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। बत्तीस नंबर का प्रश्न है, किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है? किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता कब दी जाती है? तो दोस्तों उसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए यदि उसे चार या उससे अधिक राज्यों में राजनीतिक दल के रूप में मान्यता दी गई हो, ठीक है, तो दोस्तों उसको क्या है कि मान्यता दी जाती है, ठीक है, राष्ट्रीय दल के रूप में। और इसी के साथ में और भी है आ, दोस्तों, चुनावों में कम से कम चार राज्यों में कुल वैध मतों का छः प्रतिशत मत प्राप्त करता है करे होने हुए होने चाहिए। और दोस्तों एक या अधिक राज्यों में लोकसभा की न्यूनतम चार सीटें प्राप्त हो या वह लोकसभा की कुल सदस्य संख्या का दो प्रतिशत सीट है वो प्राप्त की गई हो, ठीक है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों दोस्तों उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण है। भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण है वो क्या है? तो दोस्तों देखिए, आवश्यकता से अधिक लोगों का कृषि कार्यों में लगा होना, जोत का आकार छोटा होना, उत्पादन की पिछड़ी तकनीक। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। पैंतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, यूरोप में आल्प्स, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज, दक्षिणी अमेरिका में एंडीज किसके उदाहरण हैं? यूरोप में आल्प्स, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज, दक्षिणी अमेरिका में एंडीज, ये किसके उदाहरण हैं? ये उदाहरण है दोस्तों वलित पर्वतमाला के ये उदाहरण हैं। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, वलित मतलब मोड़दार पर्वत, ठीक है। आगे देखिए, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी झील है दोस्तों कैस्पियन सागर झील। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कैस्पियन सागर झील। आगे देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? राइट आंसर हो जाएगा वो है सिक्किम की। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल है। जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? तो वो है दोस्तों तरबूज। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु राज्य के मिलन स्थल पर स्थित है? निम्नलिखित में से कौन सा एक है कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु राज्य के मिलन स्थल पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें नीलगिरी पहाड़ियाँ। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नीलगिरी पहाड़ियाँ। ठीक है, ये स्थित है। आगे देखिए, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या में 2001 की तुलना में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो दोस्तों इसमें वृद्धि हुई है 21.3 प्रतिशत की। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, 21.3 प्रतिशत की। आगे देखिए, कहाँ स्थित चंदू जी का गढ़ा तीर कमान के लिए विख्यात है? चंदू जी का गढ़ा है वो तीर कमान के लिए विख्यात है और ये कहाँ पर है? तो ये बांसवाड़ा में है दोस्तों। ठीक है, याद रखना बांसवाड़ा में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। बयालीस नंबर प्रश्न है, आदिवासी भीलों द्वारा लड़की के विवाह पर घर की दीवार पर बनाए जाने वाले लोक देवी का चित्र क्या कहलाता है? आदिवासी भीलों द्वारा लड़की के विवाह पर घर की दीवारों पर बनाए गए लोक देवी का चित्र क्या कहलाता है? तो दोस्तों उसको कहते हैं भराड़ी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भराड़ी। ठीक है, तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, चित्रकला की किस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय डॉक्टर फैयाज अली को जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किशनगढ़ शैली को। तो यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, किशनगढ़ शैली। आगे देखिए, चौवालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से असत्य कथन है। निम्न में से असत्य कथन कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, डूंगरपुर जिले में देवल की खान से परेवा पत्थर निकलता है, बिल्कुल सही है। काष्ठ पर कलात्मक मूर्तियां बनाने के लिए बांसवाड़ा का तलवाड़ा गांव प्रसिद्ध है, यह गलत हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, जो काष्ठ कला के लिए जो प्रसिद्ध गांव है वो है दोस्तों चित्तौड़गढ़ का बस्सी गांव। ठीक है, ये तलवा बांसवाड़ा का तलवाड़ा है, ये गलत दे रखा है इसमें। ठीक है, यहाँ पर चित्तौड़गढ़ का दोस्तों बस्सी गांव आता तो ये सही होता। तो यहाँ पर असत्य कथन तो यही हो गया, दूसरा नंबर का ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। राजसन राजसमंद जिले की नाथद्वारा तहसील का मोलेला गांव टेरिकोटा कला के लिए प्रसिद्ध है। और दोस्तों जालेर जालोर जिले के हरजी गांव के कुम्हार मामा जी के घोड़े बनाने के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर अपना दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। पैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया? चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें अमर सिंह प्रथम। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अमर सिंह प्रथम। आगे देखिए, छियालीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से असंगत कौन सा है? निम्न में असंगत कौन सा है वो अपने को यहाँ पर बताना है, अपने को बताना है कि कौन सी चीज़ कहाँ की प्रसिद्ध है। देखिए, लहरिया और पोमचा ये जयपुर का प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है।
पटौदा का लुगड़ा ये लक्ष्मणगढ़ सीकर का प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है। देखिए सुनहरी छपाई ये कुचामन की प्रसिद्ध है। यहाँ पे चुनरी भरतपुर ये गलत हो जाएगा दोस्तों, चुनरी है ये जोधपुर की प्रसिद्ध है। कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर की प्रसिद्ध है दोस्तों। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए नागौर स्थित लाखेलाव तालाब का निर्माण किसने करवाया? लाखेलाव तालाब का जो निर्माण है वो दोस्तों किसने करवाया? तो दोस्तों इसका जो निर्माण है वो लक्खी बंजारा के द्वारा करवाया गया था, लक्खी बंजारा के द्वारा किया गया करवाया गया था। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए कमल का फूल बाग कहाँ स्थित है? कमल का फूल बाग कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों धौलपुर में। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा धौलपुर। 49 नंबर प्रश्न इसमें देखिए राजस्थान में दोस्तों कहाँ का कजली तीज का त्यौहार व मेला प्रसिद्ध है? राजस्थान में कहाँ का कजली तीज का त्यौहार व मेला प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बूंदी का। बूंदी की बूंदी का जो कजली तीज का त्यौहार है वो प्रसिद्ध है दोस्तों। आगे देखिए इसमें वैशाख कृष्ण तृतीया के दिन धींगा गंवर धींगा गणगौर त्यौहार किस महाराणा के काल में शुरू हुआ था? वैशाख कृष्ण तृतीया के दिन धींगा गणगौर त्यौहार किस महाराणा के शासनकाल में प्रारंभ हुआ था? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वह है दोस्तों ये प्रारंभ हुआ था अमर सिंह के प्रथम सॉरी अमर सिंह के शासनकाल में, ठीक है, याद रखना। आगे देखिए इसमें ध्रुपद गायकी का आरंभ किसके शासनकाल में हुआ था? ध्रुपद गायकी का जो आरंभ है ये दोस्तों मानसिंह तोमर, मानसिंह तोमर के काल में हुआ था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में नृत्य है और सूची सेकंड में आयोजन स्तर है। अपने को यह बताना है कि कौन सा नृत्य है वो किस अवसर पर किया जाता है। देखिए लुम्बर नृत्य, लुम्बर नृत्य ये दोस्तों बारात की विदाई के समय किया जाता है लुम्बर नृत्य। और मांडलिया नृत्य है ये दोस्तों वर्षा ऋतु में किया जाता है ये, ठीक है, वर्षा ऋतु में किया जाता है मांडलिया नृत्य। और बिनोली नृत्य है ये दोस्तों किया जाता है होली के अवसर पर। और यहाँ पर जो गौरी नृत्य है, ठीक है, ये सॉरी गदरी नृत्य, गौरी नहीं गदरी नृत्य, ये दोस्तों विवाह से कुछ पूर्व किया, सॉरी इसमें देखिए बिलोनी नृत्य, जो ये बिनोली नृत्य है ये दोस्तों विवाह से पूर्व किया जाता है। और गौरी नृत्य है ये गौरी नृत्य है, ठीक है, ये होली के अवसर पर किया जाता है, ठीक है। दोबारा देखिए लुम्बर नृत्य बारात की विदाई के समय किया जाता है, मांडलिया नृत्य वर्षा ऋतु में किया जाता है, और बिनोली नृत्य ये दोस्तों जैसे बिनोरी निकलती है ना विवाह से कुछ पूर्व, एक दो दिन, दो तीन दिन, चार दिन पहले, पाँच दिन पहले, ठीक है, तो विवाह से कुछ पूर्व ये बिनौली नृत्य किया जाता है और गौरी नृत्य है ये होली के अवसर पर किया जाता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार तीन एक दो, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर चार तीन एक दो कर लेना, इस प्रश्न का राइट आंसर एक और दो कर लेना यहाँ पे, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें कौन सा मेव नृत्य है जिसमें स्त्री व पुरुष दोनों भाग लेते हैं? राइट आंसर हो जाएगा वो है रणबाज नृत्य या रणबाजा नृत्य भी बोलते हैं अपन। ये मेव जात, मेव नृत्य है, ठीक है, मेव जनजाति का नृत्य है रणबाजा। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट आगे देखिए, किस संप्रदाय में मूर्तियों का प्राण प्रतिष्ठा या स्थापना न करके कृष्ण के बाल रूप की उपासना सेवा के रूप में की जाती है? किस संप्रदाय में मूर्तियों का प्राण प्रतिष्ठा या स्थापना न करके कृष्ण के बाल के रूप में उपासना सेवा के रूप में की जाती है? इसमें अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है कृष्ण भक्ति वल्लभ संप्रदाय। कृष्ण भक्ति दोस्तों वल्लभ संप्रदाय इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये तो आप सभी को पता है कि नाथद्वारा में दोस्तों आप सभी को पता है कृष्ण से संबंधित है, ठीक है, कृष्ण भक्ति से संबंधित। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए पचपन नंबर प्रश्न, चरणदासी पंथ की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? चरणदासी पंथ की जो प्रमुख पीठ है ये दोस्तों दिल्ली में स्थित है। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस संत ने भगवान की मूर्ति को हठपूर्वक भोजन करवाया था? किस संत ने दोस्तों भगवान की मूर्ति को हठपूर्वक भोजन करवाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संत धन्ना जी। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, संत धन्ना जी। आगे देखिए, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं तो कौन रहे हैं? तो दोस्तों वो रहे हैं भीखण जी, ठीक है, भीखण जी। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, भीखण जी। आगे देखिए, प्रसिद्ध संत सलीम कहाँ रहते थे? प्रसिद्ध संत सलीम कहाँ रहते थे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये फतेहपुर सीकरी में रहते थे। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए 59 नंबर प्रश्न है, सारंगी के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? सारंगी के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, यह एक तत्वाद्य यंत्र है, बिल्कुल सही है दोस्तों। आगे देखिए, यह सागवान की लकड़ी से बनाई जाती है, इसकी गज में घोड़े की पूंछ के बाल लगे हुए होते हैं, बिल्कुल सही है दोस्तों इसमें। और देखिए, पाबूजी डूंगर जी जमार जी के बोपे व भील इसे बजाते हैं, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। सारंगी को लंगा जाति के लोग हैं वो बजाते हैं, ठीक है, ये अपना इसमें गलत हो जाएगा बोपे। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि यह सत्य कथन है। साठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किस क्षेत्र में नारों का स्वांग बहुत प्रसिद्ध है? तो दोस्तों नारों का स्वांग यानी कि नाहर नृत्य भी आप जिसको बोल सकते हैं, तो ये भीलवाड़ा का प्रसिद्ध है। और ये प्रश्न काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है, शाहजहां के समय ये प्रचलित हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, गोमा मीणा, कालबीर, कानगुजरी, मियाँ मेड़ो, नाहर आदि हैं। तो ये क्या है? तो दोस्तों ये लघु यानी कि छोटी लघु नाटिकाएं हैं जिनका मंचन गौरी उत्सव में किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बादाम सी आंखें और ऊंची पाग किस शैली की अपनी then है? बादाम सी आंखें और ऊंची पाग किस शैली की अपनी then है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जोधपुर। तो यहाँ पर अपना दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोधपुर। आगे देखिए, भीलों के चितेरे के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं। भीलों के चितेरे के रूप में कौन प्रसिद्ध रहे हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गोवर्धन लाल बाबा। ये भीलों के चितेरों के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, प्रसिद्ध इतिहासकार कर्नल जेम्स टोड ने कहाँ के राजमहलों को सर्वश्रेष्ठ बताया है? तो कहाँ के राजमहलों को सर्वश्रेष्ठ बताया है? तो बूंदी के राजमहलों को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ बताया है। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सुहाग मंदिर जिसको सौभाग्य मंदिर भी कहते हैं किस किले में स्थित है? यह है दोस्तों कहाँ पर? तो ये आमेर के किले में स्थित है दोस्तों। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, देखिए सुमेलित करना है, अपने को बताना है ये जो परियोजना है वो कहाँ पर स्थित है। दोस्तों सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना है ये कहाँ पर है? तो दोस्तों ये तो आप सभी को पता है, ये डूंगरपुर में है दोस्तों सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना। सोम कागदर परियोजना, दोस्तों सोम कागदर परियोजना ये उदयपुर में स्थित है। इंदिरा लिफ्ट परियोजना, दोस्तों इंदिरा लिफ्ट परियोजना है ये सवाई माधोपुर में है। ठीक है, इंदिरा लिफ्ट परियोजना है ये कहाँ पर है? सवाई माधोपुर में। और परवन लिफ्ट परियोजना ये बारह में है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन चार एक दो। तो वो देखिए इंदिरा गांधी लिफ्ट परियोजना वो अलग है, ये इंदिरा लिफ्ट परियोजना वो ये अलग है। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन चार एक दो इस प्रश्न का राइट आंसर, यानी कि दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सिक्सटी सेवन नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है? राजस्थान के किस जिले में सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जैसलमेर में। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जैसलमेर। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा किला अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है? तो कौन सा किला अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, नाहरगढ़ और गागरोन। गागरोन का किला है ये अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है, झालावाड़ में स्थित है और ये जलदुर्ग है। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 69 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो राज्य का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ नदी है, दूसरी तरफ सहायक नदी है, सॉरी एक तरफ नदी है, दूसरी तरफ सहायक नदी है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए वाकल, वाकल है ये किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों वाकल है ये दोस्तों देखिए ये साबरमती की सहायक नदी है। किसकी सहायक नदी है? साबरमती की सहायक नदी है ये वाकल। परवन, परवन किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों परवन काली सिंध की सहायक नदी है। जवाई, जवाई किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, ये तो लूणी नदी की सहायक नदी है। और सोम है ये दोस्तों माही नदी की सहायक नदी है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए तीन चार एक दो, तीन चार एक दो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तीन चार एक दो कर लेना उसमें। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर राजस्थान के पश्चिमी भाग में सामान्यतः खारे पानी की झीलें हैं, बिल्कुल सही है। सांभर झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। नक्की झील राजस्थान की सबसे गहरी झील है, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। राजसमंद झील उदयपुर से चौंसठ किलोमीटर दूर है और ये उदयपुर में स्थित है। राजसमंद झील है ये दोस्तों राजसमंद में स्थित है, ना कि उदयपुर में। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौथा नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि ये असत्य दे रखा है। आगे देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र है। राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र है वो दोस्तों किसका है? तो दोस्तों ये उदयपुर और राजसमंद जिलों में ये सर्वाधिक वन क्षेत्र है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देश में राजस्थान किसका एकमात्र सबसे बड़ा उत्पादक है? देश में राजस्थान किसका एकमात्र सबसे बड़ा उत्पादक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बाजरा का। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बाजरा का। आगे देखिए, राजस्थान के किस जिले में 2011 में महिला साक्षरता दर उच्चतम है? राजस्थान के किस जिले में 2011 में महिला साक्षरता दर उच्चतम है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों कोटा में। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कोटा में। आगे देखिए दोस्तों, राज्य राज्य में पाए जाने वाले पशुओं को उनसे संबंधित नस्लों से सुमेलित कीजिए। एक तरफ पशु है, दूसरी तरफ नस्ल है। दोस्तों देखिए, गाय की नस्ल कौन सी है? तो दोस्तों गाय की नस्ल यहाँ पे आपको दिख गया होगा दोस्तों, कांकरेज रथ। कांकरेज रथ हैं ये दोस्तों गाय की नस्ल है। भैंस की नस्ल कौन सी है? तो दोस्तों देखिए मुर्रा और मैसाणी, ये मुर्रा मैसाणी ये गाय सॉरी भैंस की नस्ल है। बकरी की नस्ल कौन सी है? बकरी की नस्ल दोस्तों मारवाड़ी अरवाड़ी, ये बकरी की नस्ल है। भेड़ की नस्ल कौन सी है? तो दोस्तों मालपुर बागड़ी, ये भेड़ की नस्ल है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों चार तीन दो एक।
चार तीन दो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, सुमेलित कीजिए दोस्तों, अपने को बताना है कि कौन सी परियोजना कहाँ पर स्थित है। देखिए, बरसिंगसर ताप परियोजना, बरसिंगसर ताप परियोजना है ये कहाँ पर है? तो दोस्तों ये स्थित है बीकानेर में। कहाँ पर है? बीकानेर में स्थित है दोस्तों, ठीक है। राणा प्रताप सागर पन, राणा प्रताप सागर पन विद्युत गृह ये दोस्तों रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ये तो सभी को पता होगा। और देखिए Giral lignite thermal power, Giral lignite thermal power है ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये बाड़मेर में है, ठीक है। और माही जल विद्युत परियोजना है ये कहाँ पर है? तो ये बांसवाड़ा में है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो एक तीन चार, दो एक तीन चार, यानी कि एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सेवन धामन करण अंजन क्या है? तो ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, ये तो घास की किस्में हैं, तो यानी कि राजस्थान में उगने वाली घास की किस्में हैं। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अब दोस्तों यहाँ पे अपन प्रश्न करने वाले हैं शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित। देखिए, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है, तो ये प्रभावी होता है दोस्तों व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, ये सभी में। चार नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी में। 79 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें निरंतरता का सिद्धांत। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, निरंतरता का सिद्धांत। अस्सी नंबर का प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षण के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि क्योंकि दोस्तों यह बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षण की सहायता करता है। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? तो किसके समान अर्थ में किया है? तो सर्जनात्मकता में किया है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? निम्न में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है किशोरावस्था। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, किशोरावस्था। आगे देखिए, बच्चों में और अच्छे चरित्र के निर्माण के लिए, बच्चों में अच्छे चरित्र के निर्माण के लिए दोस्तों महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई जानी चाहिए। तो दोस्तों ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। आगे देखिए, एक मिनट की कक्षा में सभी विद्यार्थियों व सॉरी एक चालीस मिनट की कक्षा में, एक मिनट की तो क्या होगी, चालीस मिनट की होगी, ठीक है। एक चालीस मिनट की कक्षा में सभी विद्यार्थियों व मुख्यतः विशेष वाले विद्यार्थियों की मांग को पूरा करते हुए आप किस प्रकार पढ़ाएंगे? तो दोस्तों आप किस प्रकार पढ़ाएंगे? दोस्तों सभी विद्यार्थियों के लिए क्रियाकलाप आयोजित कराकर परंतु विशेष आवश्यकता वाले बस विद्यार्थियों पर ध्यान केंद्रित करते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, विद्यार्थी में अवांछित व्यवहार को किंचित परिवर्तन करने में सबसे प्रभावी पद्धति है।
विद्यार्थियों में अवांछित व्यवहार को किंचित परिवर्तन करने में सबसे प्रभावी पद्धति है, तो वो प्रभावी पद्धति कौन सी है? तो दोस्तों वो प्रभावी पद्धति है, देखिए, अवांछित व्यवहार के कारणों को ढूंढना एवं उपचार का प्रबंधन करना। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे देखिए, सिरिल बट के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है। पिछड़े बालकों की जो बुद्धि लब्धि होती है वो होती है दोस्तों बताइए, तो वो होती है, देखिए यहाँ पर तो तीनों ही गलत दे रखा है, ठीक है। सिरिल बट के अनुसार पिछड़े बालकों की जो बुद्धि लब्धि होती है वो होती है दोस्तों नब्बे से एक सौ दस के बीच में, ठीक है, नब्बे से एक सौ दस के बीच में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर नब्बे से एक सौ दस के बीच में होना चाहिए था। चार नंबर ऑप्शन राइट आंसर, इनमें से कोई नहीं। आगे देखिए, भारत सरकार ने प्राथमिक विद्यालयों में मध्याह्न भोजन योजना प्रारंभ की थी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा अभिप्रेरणात्मक सिद्धांत इस योजना का समर्थन करता है? और इस योजना का जो समर्थन करता है वो करता है दोस्तों समाज सांस्कृतिक। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अपने ऊर्जा बिल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार होता है। अपने ऊर्जा बिल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार होता है, अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है बहिर्मुखी व्यक्तित्व है। तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 89 नंबर का प्रश्न, निम्न में से वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के गुण संबंध में सही कथन है। निम्न में से वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के गुण संबंध में सही कथन कौन सा है, वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों देखिए इसमें इसका अंकन शीघ्रता एवं सुमगता सुगमता से किया जा सकता है, ये गलत हो जाएगा इसमें। ये परीक्षकों के व्यक्तिगत प्रभाव को प्रभावित नहीं होते हैं, ये भी दोस्तों इसमें क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। और देखिए वस्तुनिष्ठता के कारण ये अधिक विश्वसनीय एवं वैध होते हैं, ये भी दोस्तों इसमें क्या है, बिल्कुल सही है। तो पहला और सॉरी पहला गलत है, दूसरा और तीसरा इसमें सही है। तो यहाँ पर उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका तो कोई मतलब निकलता नहीं है। दो और तीन इसमें सही है, यानी कि चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मूल्यांकन से अभिप्राय है, मूल्यांकन से अभिप्राय है तो दोस्तों देखिए छात्रों के अधिगम की सफलता व असफलता का अध्ययन करना, तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित में से किसने कहा है कि किसने कहा कि बुद्धि की संरचना में मूल रूप से दो कारक चिन्हित निहित होते हैं। निम्नलिखित में से किसने कहा कि बुद्धि की संरचना में मूल रूप से दो कारक निहित होते हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें स्पीयरमैन। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया? तो किसने बढ़ावा दिया? ये बढ़ावा दिया दोस्तों गेस्टाल्ट सिद्धांतवादी ने। तो यहाँ पर एक एक नंबर का ऑप्शन ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया के दौरान वे उस कार्य को किस प्रकार कर रहे हैं, इसकी जानकारी इन्हें इसकी जानकारी इन्हें दोस्तों कार्य करते समय सतत रूप से दी जानी चाहिए। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सृजनशीलता के पोषण हेतु एक अध्यापक को अपने विद्यार्थियों को रखना चाहिए। सृजनशीलता के पोषण हेतु एक अध्यापक को अपने विद्यार्थियों को रखना चाहिए, अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है कार्य केंद्रित। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा कौशल भावात्मक बुद्धि बुद्धि से संबंध नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कौशल भावात्मक बुद्धि से संबंध नहीं है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है भावनाओं का प्रबंधन। यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि आधारित है। निम्न कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि आधारित है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों ये विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा। सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा दोस्तों विद्यार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है, ये अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन। ये बीस प्रश्न शिक्षा मनोविज्ञान के प्रश्न पूछे जाएंगे और दो तीन प्रश्न आपको करंट अफेयर के भी देखने को मिल जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 में राजस्थान के किस विश्वविद्यालय ने पुरुषों की कबड्डी का स्वर्ण पदक जीता? तो पुरुषों की कबड्डी का स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों ये कोटा विश्वविद्यालय ने जीता है ये, ठीक है, हरियाणा के विश्वविद्यालय को हराकर ये कोटा विश्वविद्यालय ने जीता है। आगे देखिए, राजस्थान का राज्य पशु ऊंट के वध रोक अधिनियम 2014 को राष्ट्रपति ने कब मंजूरी प्रदान की? ये प्रश्न काफी बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो याद रखना 21 दिसंबर 2014 को ये मंजूरी दी थी राष्ट्रपति ने। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे देखिए, अप्रैल 2022 में जारी सौ स्मार्ट सिटी रैंकिंग उदयपुर को कौन सा स्थान मिला है? तो उदयपुर को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों देखिए उदयपुर को इसमें स्थान मिला है दोस्तों पहला, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न कैसे लगे, कुछ चेंजेस करना हो तो कमेंट में ज़रूर बताना, और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। पिछली क्लास नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, वहाँ जाके देखें। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।